दोस्तों, जब आप एक नया इंटरनेट कनेक्शन लेने के लिए प्लान करते हैं, एक Broadband Connection लेने का प्लान करते हैं, एक फाइबर कनेक्शन लेने का प्लान करते हैं, एक एयर फाइबर कनेक्शन लेने का प्लान करते हैं, तब आपको एक देखना होता है कि पर मंथ कितना खर्चा आएगा और क्या स्पीड आपको यहाँ पर मिलने वाली है। तो वो जो कंपनी होती है, आईएसपी कंपनी जो आपको इंटरनेट प्रोवाइड करती है, जैसे कि बीएसएनएल है, एयरटेल है, जियो है, ये कंपनियां हैं। जब आप इनके प्लान देखते हो तो वहाँ पर आपको दिखाई देता है जैसे कि 50 Mbps वाला प्लान, 100 Mbps वाला प्लान, 200 Mbps वाला प्लान। जब आप इस प्रकार के कनेक्शन ले लेते हो या फिर अभी लेने का प्लान करते हो तो एक्चुअलिटी में होता क्या है, जब आप एक फाइल को डाउनलोड करते हो तो आपको स्पीड मिलती है 10 Mbps, 20 Mbps, 15 Mbps। तो ऐसा क्यों होता है? आपने प्लान तो 100 Mbps का लिया और आपको मिलता है 10 Mbps का स्पीड, तो इसका क्या रीजन है? आपने जब कनेक्शन लिया था तो शायद उससे पहले सोचा होगा कि अगर हम 100 Mbps का प्लान लेंगे तो कहीं ना कहीं हमें 80 Mbps की तो स्पीड मिल ही जाएगी। अर्थात मेरा जब भी कोई फाइल डाउनलोड करनी होगी तो एक सेकंड में 80 MB तो डाउनलोड हो ही जाएगा 100 Mbps का प्लान लेंगे तो। पर ऐसा नहीं होता है, इसका क्या कारण है, आइए देखते हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो को। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और लोगों में शेयर भी कीजिए। तो चलते हैं आगे। तो दोस्तों, जब भी आप कोई प्लान लेते हैं, कोई प्लान कनेक्शन लेते हैं और उसका प्लान देखते हैं तो वहाँ पर जो आपको इंटरनेट की स्पीड बताई जाती है वो Mega bit per second में बताई जाती है। Mega bit per second, bit का जो बी होता है वो स्मॉल होता है, कैपिटल एम और स्मॉल बी और स्मॉल पी और एस में आपको स्पीड बताई जाती है। और जब आप कोई भी फाइल डाउनलोड करते हो इंटरनेट के द्वारा तो वहाँ पर जो आपको स्पीड बताई जाती है वो capital M, capital B, P, S में बताई जाती है। जहाँ पर कैपिटल बी का मतलब होता है byte, mega byte per second. अर्थात जब आप कोई भी कनेक्शन लेते हो और जो आपको प्लान दिखाया जाता है वो आपको Mega bit per second में बताया जाता है, और जब आप उसी फाइल को डाउनलोड करते हो, जो भी मूवी है, वीडियो है, कोई भी बड़ी फाइल है, उसको डाउनलोड करते हो तो आपको जो स्पीड मिलती है वहाँ पर Mega byte per second में मिलती है। अब देखते हैं बिट और बाइट में क्या रिलेशन है। तो दोस्तों कंप्यूटर की भाषा में कंप्यूटर सॉरी दोस्तों कंप्यूटर की भाषा में एक बाइट बराबर आठ बिट होते हैं। अर्थात एक बाइट मेमोरी अगर आप लोगे तो उसी को अगर बिट में देखें तो उसका मतलब होता है आठ बिट। इसका मतलब ये हुआ जो भी प्लान आपको दिखाया जाता है वो एट गुना मतलब आठ गुना ज़्यादा होता है, मतलब कि उसकी जो एक्चुअल स्पीड आपको मिलती है वो आठ गुना कम मिलती है। कैसे? जैसे आपने 100 Mbps का प्लान लिया, अब आपको चेक करना है कि आपको इसकी एक्चुअल स्पीड कितनी मिल जाएगी, तो उसके लिए आपको 100 को 8 से डिवाइड करना होगा, वही आपकी एक्चुअल स्पीड होगी। तो 100 को 8 से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, 100 को 8 से करेंगे तो लगभग ये आएगा बारह, ट्वेल्व। तो 12 Mbps के आप, आसपास आपको स्पीड मिलने वाली है, मतलब कि 12 MB मतलब कि 12 MB एक सेकंड में आपका डाउनलोड हो जाएगा, ये स्पीड आपको मिलने वाली है।
तो एक्चुअलिटी ये है कैसे इसको कन्वर्ट करना है, सिंपल सा फॉर्मूला है, एक बार और रिपीट कर देता हूँ। जब भी आपको जो आप प्लान लेते हो या प्लान लेने का प्लान, कोई भी कनेक्शन लेने का प्लान कर रहे हो, तो उसमें जो आपको एक्चुअल स्पीड मिलने वाली है उसको कैसे निकाले, आपको डिवाइड बाई एट कर देना है डायरेक्ट, वही डाउनलोडिंग स्पीड आपको मिलने वाली है। जैसे कि 100 Mbps का प्लान लेते हो तो लगभग आपको 12 Mbps की स्पीड मिलने वाली है। तो ये हमारा छोटा सा वीडियो था जिसमें हमने आपको Mbps और Mbps में कन्वर्जन बताया है, स्मॉल Mbps और कैपिटल Mbps में इसको कैसे कन्वर्ट करना है और कैसे ये हमारे लिए यूजफुल है। तो जो आपका भ्रम था इतने दिनों से और हमारा भी था इससे पहले, इस वीडियो से पहले, तो वो कहीं ना कहीं गलत था कि जो कंपनियां आपको प्लान बताती हैं और जो स्पीड देती है वो काफ़ी कम देती है, उसका टेक्निकल रीज़न है। और हम जानते हैं क्योंकि इंटरनेट की जो स्पीड होती है उसको इस Mbps मतलब कि Mega bit per second में मापा जाता है और जो डाउनलोडिंग की स्पीड होती है उसको Mega byte per second में मापा जाता है, इसी का ये अंतर आता है।